Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. Pharmaceutical sectors में का अगर कोई दिग्गज नाम हमें देखने को मिलता है तो वो है cadila healthcare ये स्टॉक, क्योंकि अभी के वैक्सीनेशन प्रोसेस और कोविड नाइन्टीन के बढ़ते हुए केसेस में अगर कोई स्टॉक यहाँ पर पॉपुलरली देखा जा रहा है तो cadila healthcare यही स्टॉक हमें देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ cadila healthcare ये स्टॉक आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न देने वाला स्टॉक यहाँ पर साबित हो चुका है। वैक्सीनेशन के प्रोसेस में देखा जाए तो नीडल फ्री वैक्सीनेशन में इसके अप्रूवल के बेसिस पर जो यहाँ पर प्रोसेस यहाँ पर थोड़ी लेंदी होने की वजह से जो यहाँ पर स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिल रही थी, वो गिरावट अब यहाँ पर पॉजिटिविटी में यानी कि अपवर्ड डायरेक्शन में अब होते हुए देखने को मिल रही है। cadila healthcare के रिलेटेड ऐसे क्या कुछ अपडेट्स यहाँ पर मैं आपको देने वाली हूँ, जिसके चलते आपका एक तो मोटिवेशन भी होगा और साथ ही साथ आपको ये काफ़ी यहाँ पर इंक्रीजिंग भी करेगा, जो कि आपको cadila healthcare ये स्टॉक आपको प्रोवाइड करने वाला है रिटर्न्स। इसके रिलेटेड आपके सारे पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर भी हो जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हम आगे। सबसे पहले स्टॉक का आज का रिटर्न बताना चाहूँगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक ने यहाँ पर दो से तीन परसेंटेज तक की यहाँ पर तेज़ी देखने को मिली। स्टॉक ने अपना हाई भी बनाया था तो फाइव हंड्रेड नाइन्टी फोर परसेंटेज तक का। यहाँ पर देखा जाए तो स्टॉक के बारे में बताना चाहूँगी, अगर इसके रिसेंटली टारगेट प्राइसेस देखा जाए तो सिक्स हंड्रेड प्लस के इसके टारगेट प्राइसेस आपको जरूर देखने को मिलेंगे। और जहाँ तक कि लॉन्ग टर्म के टारगेट प्राइसेस की बात की जाए तो सेवन हंड्रेड या सेवन हंड्रेड फिफ्टी प्लस इसका टारगेट प्राइसेस आपको देखने को मिल सकते हैं लॉन्ग टर्म वाइज। और रिसेंटली सिक्स हंड्रेड प्लस ये स्टॉक आपको ट्रेड करते हुए देखने को मिलेगा। जहाँ तक कि वन मंथ के चार्ट पैटर्न की बात की जाए तो आपको बताना चाहूँगी एक कंसोलिडेशन फेज में स्टॉक यहाँ पर ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा था, यानी कि एक सिमिलर ट्रेंड यहाँ पर स्टॉक के अंदर हमें देखने को मिल रहा था इस लेवल तक। और जहाँ नीडल फ्री वैक्सीनेशन के अप्रूवल के रिलेटेड थोड़ी सी यहाँ पर डगमगाहट देखने को मिली, स्टॉक के अंदर ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर गिरावट देखने को मिली। उसके बाद स्टॉक ने यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर अब अपवर्ड ट्रेंड बना लिया है, जो कि इसकी गर्दन ऊपर की ओर देखने को मिल रही है। और स्टॉक के अंदर आप देख सकते हैं दो से तीन परसेंटेज तक के स्टॉक यहाँ पर अपवर्ड ट्रेंडेबल यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब जो ये मोमेंटम बनते हुए देखने को मिल रहा है, इससे साफ तौर पर यहाँ पर क्लियर हो जा रहा है कि अब स्टॉक के नीचे की मोमेंटम यानी कि लोअर जो लेवल्स होते हैं, टारगेट होते हैं, वो अब यहाँ पर देखने को आपको नहीं मिलेंगे और स्टॉक आपको अपवर्ड डायरेक्शन में ग्रोथ करते हुए जरूर देखने को मिलेगा। अब, अब यहाँ पर cadila healthcare stock की अगर जर्नी देखेंगे तो सेवन पॉइंट नाइन एट यानी कि एट रुपीज़ के करीब करीब ट्रेड करने वाला स्टॉक आज आप देख सकते हैं फाइव हंड्रेड एटी सिक्स के करीब करीब यहाँ पर पहुँच चुका है। और जहाँ तक कि आप इसके पीक पॉइंट की बात की जाए तो इसके दोनों भी पीक पॉइंट इसे पीछे छोड़ते हुए आप ये न्यू फिफ्टी टू वीक हाई बनाने के लिए स्टॉक यहाँ पर रेडी आकर बैठा है। स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल देखने को मिलता है, नाइन इंडिकेटर्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। उसमें रेवेन्यू देख सकते हैं एट परसेंटेज का, net profit six point three percentage का, ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपको फाइव पॉइंट फाइव परसेंटेज का देखने को मिलेगा। जहाँ तक कि इसके वॉल्यूम एनालिसिस की बात की जाए तो आपको बताना चाहूँगी वन मंथ में थर्टी थ्री लैक्स का, वन वीक में फोर्टी थ्री लैक्स का, यस्टरडे यानी कि कल आप देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्स लैक्स का देखने को मिला था और आज ही के दिन ये थर्टी फोर लैक्स के यहाँ पर देखने को मिला था। तो ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर ग्रोथ होते हुए देखने को मिल रही है।
स्टॉक अपने रेवेन्यू में भी लगातार बढ़ोतरी करते हुए देखने को मिल रहा है। 9,376 करोड़ रुपीस से यहाँ पर बढ़कर 2021 में fifty fifteen thousand one hundred and two crore rupees का रेवेन्यू यहाँ पर हो गया है। नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो 2017 में स्टॉक का नेट प्रॉफिट हमें 1485 का देखने को मिला था करोड़ रुपीस का, और आप वो देख सकते हैं 2137 करोड़ रुपीस के, यानी कि लगभग यहाँ पर डबल यहाँ पर स्टॉक का जो नेट प्रॉफिट है वो बढ़ते हुए देखने मिल रहा है। अर्निंग पर शेयर भी स्टॉक की देख सकते हैं आप 14.53 से स्टार्ट हुई थी और 20.84 पर जा पहुंची है, यानी कि स्टॉक के अंदर आप देख सकते हैं सिक्स लेवल पर यहाँ पर स्टॉक बढ़ते हुए देखने मिल रहा है। सिक्स परसेंटेज में यहाँ पर स्टॉक के अंदर अर्निंग पर शेयर बढ़ रहा है। डेप्ट ऑन इक्विटी कंपनी की यानी कि इक्विटी के ऊपर जो कर्जा होता है वो स्टॉक अपने ऊपर लगातार कम करते देखने मिल रहा है और अब वो कम होकर 0.28 करोड़ रुपीस तक जा पहुंचा है। कंपनी की सेल्स ग्रोथ लगातार बढ़ रही है, आप देख सकते हैं three thousand eight hundred twenty, three thousand seven hundred ninety five and उसके बाद आप three thousand eight hundred forty six crore rupees के करीब करीब स्टॉक की यहाँ पर सेल्स देखने को मिल रही है। जितने लेवल पर स्टॉक की यहाँ पर सेलिंग होते हुए देखने को मिलेगी उतने लेवल पर स्टॉक की डिमांड और साथ ही साथ स्टॉक के अंदर रिजर्व और यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर प्रॉफिट के बारे में बात करना चाहूँगी, जितने लेवल पर स्टॉक को प्रॉफिट होगा उतना ही यहाँ पर आधा हिस्सा इसके रिजर्व में जाते हुए आपको देखने को मिलेगा। और देख सकते हैं रिजर्व और सरप्लस में भी काफ़ी यहाँ पर तेज़ी बनते हुए देखने को मिल रही है। Ten thousand two hundred eighty three crore rupees से बढ़कर 2020 में वो हमें ten thousand two hundred seventy three crore rupees देखने को मिला। और अभी रिसेंटली क्वार्टर के हिसाब से मार्च 2021 की बात की जाए तो twelve thousand eight hundred eighty nine crore rupees के रिजर्व स्टॉक के अंदर देखने मिल रहा है। 20.17 परसेंटेज तक की डिलीवरी उठाई जा रही है। अब भी उतने लेवल की डिलीवरी यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है और स्टॉक के अंदर तीन परसेंटेज तक की हमें तेज़ी भी देखने को मिल चुकी है यहाँ पर। अगर ये डिलीवरी यहाँ पर फिफ्टी परसेंटेज के करीब करीब देखने को मिलेगी तो स्टॉक के अंदर और भी गजब की मोमेंटम आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट लेवल पर आपको बताना चाहूँगी कॉर्पोरेट एक्शन वाइज भी स्टॉक काफ़ी उतना बैड नहीं है, क्योंकि 3.50 पर इक्विटी शेयर का स्टॉक ने यहाँ पर डिविडेंड प्रोवाइड किया था 27 मई 2021 को। और स्टॉक के रिजल्ट भी देख सकते हैं क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पर काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पे शो होते हुए देखने को मिल रहे हैं। रिटर्न स्टॉक एफडी से ज़्यादा प्रोवाइड करता है डिविडेंड रिटर्न के मामले में, क्योंकि इसने ज़्यादा कुछ डिविडेंड नहीं दिए, इसलिए यहाँ पर अनअट्रैक्टिव यहाँ पर देखने मिल रहा है। एंट्री पॉइंट बेस्ट माना जा रहा है और कंपनी के ऊपर कोई भी यहाँ पर रेड फ्लैग हमें देखने को नहीं मिल रहा है। फाइनेंशियल ट्रेड देखा जाए तो आपको बताना चाहूँगी, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी कहा था कि स्टॉक का रेवेन्यू काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर बढ़ रहा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं fifteen point fourteen thousand crore rupees का स्टॉक का रेवेन्यू देखने मिल रहा है और प्रॉफिट भी काफ़ी अपर लेवल पर यहाँ पर ट्रेंड करते हुए देखने को मिल रहा है। Profit two point thirteen thousand crore rupees के करीब करीब का इसका प्रॉफिट देखने मिल रहा है, जो कि पहले one point seventy eight thousand crore rupees का देखने मिल रहा था। तो all and average Cadila health के लिए एक बेस्ट स्टॉक है फार्मास्यूटिकल सेक्टर में का, जो कि अभी रिसेंटली काफ़ी अप ट्रेंडेबल देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ अभी वैक्सीनेशन और कोविड नाइन्टीन केसेस भी जितने बढ़ेंगे उतना ही स्टॉक को फायदा होते हुए देखने को मिलेगा। So thank you so much.